Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज का वीडियो SSC GD के ऊपर है। SSC GD का मतलब है, जीडी मतलब होता है ग्राउंड ड्यूटी। ये पैरामिलिट्री फोर्सेस के अंदर कांस्टेबल लेवल की रिक्रूटमेंट है। राज्यों के हिसाब से वैकेंसी निकलती है, कट ऑफ भी निकलता है, बट ये है सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी, पूरे देश के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी नौकरी है, मेल और फीमेल दोनों के लिए ही है। चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार ऐसे वैकेंसी निकलती है इसकी, तो बहुत ही पॉपुलर वैकेंसी है। पचास लाख, साठ लाख लोग भी भरते हैं इसके अंदर। तो आइए आज के वीडियो में इसी के बारे में हम लोग डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। तो देख लीजिए जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हमारे देश में होती हैं, देख लीजिए पहले सामने B S F, C S F, I T B P, C R P F, N C B, S S F, Assam rifle, ये पैरामिलिट्री फोर्सेस है। मतलब एक तो स्टेट पुलिस हो गई, एक आपकी आर्मी हो गई, डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आती है। होम मिनिस्ट्री के अंदर बहुत सारी पुलिस यानी वर्दी वाली नौकरी होती है, वो यही है। अलग अलग इन लोगों का काम होता है, जैसे इसका बॉर्डर का रक्षा करना होता है, इसका इंडस्ट्रीज का रक्षा करना होता है, एयरपोर्ट वगैरह का, ये एक ये अगेन बॉर्डर के लिए है। एसएसएफ जैसे दिल्ली के लिए है आपका। एनसीबी, एनसीबी के बारे में बता दूं, एनसीबी की वैकेंसी नहीं निकली थी लास्ट ईयर, इस साल बहुत ज़्यादा चांस है वैकेंसी निकल जाए, और इसकी वैकेंसी अगर निकलती है डेफिनेटली आपको एक उछाल देखने को मिलेगा वैकेंसी के अंदर। लेकिन ये भी एक इस बार लग रहा है कि सीएसएफ के अंदर वैकेंसी कम हो सकती है, तो अगर ये निकलती है कम होती है तो इक्वल रहेगा, नहीं तो आप देखते हैं क्या होता है। ज़्यादातर चांस यही है कि चालीस पैंतालीस के ही आसपास रहेगा इस बार भी। 2025 एक डाउट आता है, 2025 क्यों? 2025 इसलिए क्योंकि वैकेंसी जो जीडी की निकलती है वो ऐसे ही डेट करता है। एसएससी जो होता है 2025 जो 24 में निकलेगा 25 डेट करता है, एसएससी ऐसे ही करता है। मैं गलती नहीं, नहीं किया वहाँ पे, ठीक है। सारे पॉइंट्स पे बात करेंगे, आपकी सैलरी से लेकर के जॉब Profile से लेकर के बेस्ट किताब बताऊंगा, सिंगल किताब से नौकरी कैसे निकालनी है ये भी बताऊंगा, हर एक चीज़ के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहले पोस्ट का ट्रेंड देख लो यार कि क्या वैकेंसी रही है पहले। तो देखो आपके सामने 2024 की यानी लास्ट ईयर की 23 में जो वैकेंसी निकली थी उसमें 26,000 की वैकेंसी निकली थी। वैकेंसी ऐसी निकलती है 24, 25, 26, लेकिन हो कितनी गई वो 46,617। लेकिन अभी भी इतने होने के बाद भी एनसीबी की वैकेंसी नहीं आई हुई थी, ठीक है। उससे पहले आप देखो 50,000, ये भी कुछ 25-26 निकला था। इसके अंदर भी मैं यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, 24 जो लिखा हुआ है ना, यहाँ पर भी कुछ 60 या 50 के आसपास, 50, 55, 60 कुछ याद है मुझे, ऐसे वैकेंसी इसके अंदर भी हो गई थी। 2018 में भी 60,000 हुई थी, तो इसकी वैकेंसी बहुत ज़्यादा निकलती है ऐसे ही, ठीक है। और इस साल भी चांसेस यही है, एनसीबी के आने के बाद आपकी वैकेंसी ऑलमोस्ट इतनी रहेगी। अगर सीआईएसएफ की कम नहीं होती है तब आपकी वैकेंसी 50 प्लस इस बार रहने वाली है, तो बहुत अच्छा चांस है इसके अंदर कि वैकेंसी बढ़े। डेट के बारे में बात करते हैं तो 5 सितंबर यानी आज के दिन इसका नोटिफिकेशन निकलने वाला है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन अब तक निकला नहीं है, लेकिन जैसे ही निकलेगा, एक पोस्ट जो होता है राज्यों के हिसाब से पोस्ट तो ये वैसे भी नहीं बताते, बस टोटल पोस्ट के बारे में आपको नहीं बता पाऊंगा आज के वीडियो में, वरना बाकी सारी इंफॉर्मेशन के बारे में हम लोग बात कर ही लेंगे।
और इसको अक्टूबर है, पाँच अक्टूबर तक आप इसका फॉर्म अप्लाई कर पाओगे, पाँच सितंबर से पाँच अक्टूबर तक, ठीक है। इसके अलावा हो सकता है कि नोटिफिकेशन निकले तो पाँच से दस दिन ज़्यादा आपको ये लोग दे दें। जनवरी फरवरी में आपका इसका एग्जामिनेशन हो जाता है। अप्लीकेशन फीस की बात करें तो सौ रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फीस है। Women S C S T physically handicapped के लिए ज़ीरो रुपीज़ है। सॉरी, फिजिकली हैंडीकैप्ड नहीं अप्लाई कर सकते। वुमेन और एस सी एस टी के लिए ज़ीरो रुपीज़ है, बाकी सबको सौ रुपये देने हैं। इतनी वैकेंसी इसी के लपेट में ये वैकेंसी रहने वाली है, मोटा मोटी बात यही है। इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता क्योंकि राज्यों के हिसाब से तो आपको वैकेंसी वैसे भी नहीं देने वाला, वैसे भी दस दिन बाद देता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये देख लो, ऐसी ही आपकी वैकेंसी आती है। जैसे देखो छब्बीस हज़ार आई हुई है ना, यहाँ पर देखो एनसीबी नहीं लिखा हुआ है। यहाँ पर देखो ये आपकी बाद में वैकेंसी बढ़ करके जो हुई थी, देखो इकतालीस हज़ार मेल के लिए हुई थी और आपकी फीमेल के लिए इक्यावन सौ। तभी भी इसके अंदर आप देख सकते हो कि आपका नारकोटिक्स एनसीबी यानी नारकोटिक्स ब्यूरो का कोई भी यहाँ पर पोस्ट नहीं आया हुआ था, ठीक है। ये आपकी बढ़ करके आई हुई थी। आप जब फॉर्म भर रहे होगे, ध्यान से देखना जो मैं कह रहा हूं आपको, ये फॉर्म का कोड है, कोड बदल जाएगा। अगर इस बार भी एनसीबी नहीं आती है, एनसीबी का कोड मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये कोड आपको हटा देना है, ठीक है। कोड ध्यान से भरना, जो बच्चे पहले से भरते हैं वो ऐसे नहीं भर देना, ये हट जाएगा और बाकी आपका यही कोड रहेगा। तो यहाँ पर बताया हूँ किसको आपको नौकरी में आगे पीछे रखना है, कौन सी नौकरी अच्छी है। देखिए सब बच्चे सी I S F भरते हैं, सी I S F का कट ऑफ भी हाई जाता है और नो डाउट कि सबसे अच्छी नौकरी इसके अंदर सी I S F वाली ही है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, बहुत ज़्यादा कट ऑफ जाता है। अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हो, पहले से ही निकाल चुके हो, कट ऑफ आपको पता है, तो आप सी I S F भर दो, वरना मेरा रिकमेंडेशन रहेगा आपका सी आर पी एफ भरने के लिए, क्योंकि इसका पोस्ट भी ज़्यादा आता है। अब देख लो एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। सी आर पी एफ के अंदर आप देखो पोस्ट भी ज़्यादा था तेरह सौ नब्बे, सी I S F के अंदर इससे भी ज़्यादा है, लेकिन आपको ऑब्वियसली बताया कट ऑफ हाई जाता है। पंद्रह सौ बी एस एफ में, लेकिन नौकरी बहुत टफ है, और इसके अंदर सी आर पी एफ ही है जिसकी नौकरी थोड़ी बीच में है, ठीक है। इसके बाद सबसे आराम की नौकरी तो आपकी एस एस एफ है। अगर आप बिल्कुल नए हो, सोच रहे हो सर मैं एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूँ, तो आप एस एस एफ यानी सेक्रेटरीट सिक्योरिटी फोर्स, ये सिर्फ दिल्ली में रहते हैं, आराम की नौकरी है, ज़्यादा इसके अंदर टेंशन नहीं है, ठीक है। एस एस एफ इसको आप भर देना, पोस्ट भले कम आए लेकिन इसको बहुत कम बच्चे भरते हैं। नहीं हो लग रहा है यार पास तो ऐसे भी नहीं होऊंगा या फिर बहुत कम चांस है, इसको आप प्रेफरेंस में ऊपर रखना। उसके बाद आपको बता दिया आप वेटरन हो तो सी I S F. उसके बाद सी आर पी एफ की नौकरी इसके अंदर ठीक है नौकरी, एस एस बी की भी नौकरी ठीक है। सबसे टफेस्ट जो मुझे लगता है भाई मैं कभी नहीं कर सकता ये नौकरी, I T B P, Assam rifle और बी एस एफ। जो बच्चे इसको भरेंगे ना, वो आप बहुत ज़्यादा मोटिवेशन हो देश के लिए कुछ करने का, वही बच्चे भरेंगे, बाकी टाइम पास वाले बच्चे नहीं भरेंगे, क्योंकि ये तीनों नौकरी बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी वाली नौकरी है, फैमिली लाइफ आपकी खत्म हो जाती है। तो ये आपकी हो गई वैकेंसी, कैसे कैसे क्या क्या नौकरियां बता दिया, ऐसे आपको प्रेफरेंस भरना है। एज के बारे में बात कर लेते हैं। देख लीजिए 18 से 23 साल तक के बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एग्जैक्टली डेट जो यहाँ पर मेंशन है ये आपको चेंज मिलेगा ऑब्वियसली, अभी जो होगा वो मैं आपको नया डाल दूँगा। अगर ये वीडियो एडिट जब हो रहा होगा उस वक्त वैकेंसी निकल जाती है, नोटिफिकेशन निकल जाता है, तो मैं आपको यहीं पर स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दूंगा उम्र, आप वहाँ से देख लेना। चीज़ें मैं डिस्प्ले कर दूंगा जो भी चीज़ें चेंजेस हो रही होंगी।
और ये, और वरना एक आपका बाद में आती है तो एक आपको शॉर्ट वीडियो निकाल दूंगा जिसमें सारे चेंजेस होंगे, ठीक है। और ये आपका एज का रिलैक्सेशन जो मिलता है वो आपका यहाँ पर मिल ही रहा है, ठीक है। और एक चीज़ और, जो भी फॉर्म बच्चा अप्लाई करेगा, जिस भी राज्य से अप्लाई करेगा, वहाँ का डोमिसाइल होना चाहिए। डोमिसाइल का सर्टिफिकेट हाथ में होना चाहिए, तभी अप्लाई आप कर पाओगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए, 1 जनवरी 2024 के हिसाब से है। यहाँ पे कोई भी बच्चा जो टेंथ पास किया हुआ है इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, बस। और कुछ भी इसके अंदर क्राइटेरिया नहीं है, ना ही परसेंटेज का, ना ही कोई बोर्ड का। आप किसी भी बोर्ड से हो, किसी भी राज्य से हो, कहीं से भी आपने बोर्ड किया हुआ है, आप अप्लाई कर सकते हो। बस आपको वहाँ का, उस राज्य का डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए। लोकल भाषा में यहाँ पे आप एग्जाम भी दे सकते हो। बहुत कुछ यहाँ पे अच्छा है। करस्पॉन्डेंस वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ में आप दस बार फेल होकर के पास किए हो तो भी अप्लाई आप कर सकते हो, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। क्या फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं? ध्यान से सुनिए, नोटिफिकेशन निकलने से पहले बताता हूँ। जो भी बच्चे टेंथ पास करेंगे 2025 में, यानी अगले साल, वो बच्चे फॉर्म नहीं भर सकते। जिसका भी टेंथ इस साल लास्ट तक आपका निकल जाएगा या 1 जनवरी 2025 तक हो जाएगा, वो इस फॉर्म को भर पाएगा, वरना नहीं भर सकता है। बस ये फाइनल बात हो गई। फिजिकल क्राइटेरिया देख लीजिए यहाँ पर अब क्या है। आपका मेल के लिए जो हाइट है 170 सेंटीमीटर है, फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर है। अगर आप शेड्यूल ट्राइब हो तो यहाँ पर रिलैक्सेशन है, अगर आप यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न हो तो आपके लिए रिलैक्सेशन है। ऐसे यहाँ पे अलग-अलग रिलैक्सेशन है, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। मेन मोटा मोटी ये है 170 157 मेल फीमेल का जनरल के लिए। उसके अलावा चेस्ट का भी रिक्वायरमेंट है, सिर्फ और सिर्फ मेल के लिए, फीमेल के लिए नहीं। चेस्ट आपका मिनिमम 80 सेंटीमीटर होना चाहिए और जब सांस लेकर के आप फुलाओगे तो 5 सेंटीमीटर मिनिमम वो फूलना चाहिए, तभी आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। प्रैक्टिस कर लेना अगर कम आपका होगा तो, और यही चीज़ आपकी कम हो जाती है। चेस्ट तो 5 सेंटीमीटर फूलना ही है भाई, कोई भी कैटेगरी का हो, लेकिन साइज आपका कम भी होगा तो चलेगा। अगर आप गोरखा हो, आप शेड्यूल ट्राइब हो या फिर आप पहाड़ी हो तो आपका यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाता है आपको। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसे वीडियोस डलते रहते हैं। आप भी चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने को भी मोटिवेशन मिलता है, वीडियो को भी लाइक करिए, अच्छे से कुछ कमेंट करिए तो हमको भी मोटिवेशन मिलता है ऐसे वीडियोस बनाते रहने के लिए, ठीक है। सैलरी और प्रमोशन के बारे में बात कर लेते हैं। देख लीजिए सैलरी प्रमोशन क्या डिटेल में बताऊं। बत्तीस हज़ार रुपये सैलरी आपके हाथ में आएगी। पोस्टिंग दिल्ली वगैरह में हो जाती है, एच आर ए आपका और यहाँ पे बढ़ जाएगा। बाईस सौ एच आर ए यहाँ पर है, एच आर ए इसके अंदर अच्छा खासा बढ़ जाता है। तो एच आर ए बढ़ करके ये हो सकता है आपका छत्तीस सैंतीस हज़ार रुपये भी सैलरी हो जाए। अगर आपकी पोस्टिंग दिल्ली जैसे शहर में होती है, मुंबई जैसे शहर में होती है तो और ज़्यादा आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। आपका सैलरी और प्रमोशन के, प्रमोशन देखेंगे, सैलरी देख लिया, प्रमोशन देख लीजिए। हम हमेशा मैं आपको ये कहता हूँ पैरामिलिट्री में एक प्रमोशन ज़्यादा मिलता है। अगर आप स्टेट पुलिस के कांस्टेबल बनोगे ना, कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल बनते बनते तो जान निकल जाएगी। और एएसआई असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर से तो मैं देखा हूँ दस में से सात आदमी रिटायर कर रहा होता है, सात के आठ आदमी रिटायर कर रहा होता है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर पे। और सब इंस्पेक्टर पे तो भाई बहुत कम रिटायर कर रहे होते हैं, सब इंस्पेक्टर तक पहुंचते पहुंचते जान निकल जाती है। तो यहाँ पर इनको ऑफिसर भी कहते हैं। कांस्टेबल वाले जब आप रेस में रहोगे तो स्टार लगना मतलब ऑफिसर हो जाना होता है। लेकिन यहाँ पर एक प्रमोशन आपको एक्स्ट्रा मिलता है। आप जीडी कांस्टेबल बनते हो, सीनियर कांस्टेबल बनोगे, फिर आप हेड कांस्टेबल बन जाओगे। यहाँ तक तो आसानी से आप जल्दी बन जाओगे दस साल में।
असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर भी आप आसानी से एक तरीके से बन जाओगे। सब इंस्पेक्टर बनने में प्रॉब्लम लगता है, लेकिन बहुत ज़्यादा, दस में से ऐसा है कि पांच बच्चे बनी जाएंगे इसके अंदर सब इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर भी मैंने देखे हैं यहाँ पर, ऐसे ऐसे देखे हैं बच्चे जो कि कांस्टेबल से इंस्पेक्टर भी बने हैं। तो यहाँ पर चांस है, स्टेट पुलिस में तो कोई चांस भी नहीं, यहाँ पर इंस्पेक्टर बनने का बहुत ज़्यादा आपका चांस होता है। तो प्रमोशन आपने देख लिया, अच्छा खासा इसके अंदर है, सैलरी भी बढ़ जाती है उसी के हिसाब से। एग्जाम पैटर्न क्या है, एक आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, कोई मेंस नहीं होता, एक आपका फिजिकल टेस्ट है, वन बाई फोर्थ आपकी यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है। एग्जाम आप देख लो भाई, मोटा मोटी बताऊं एग्जामिनेशन तो बहुत आसान आता है, कट ऑफ इतना हार्ड आता है ना, बड़े बड़े यहाँ पे फेल हो जाते हैं। स्पेशली अब जीएस का लेवल अच्छा खासा यहाँ पे कर दिया, जनरल नॉलेज का लेवल बता देता हूँ पैटर्न। तो रीजनिंग, जीके, मैथ, इंग्लिश या फिर हिंदी, आपका ये सारा बीस बीस आपका क्वेश्चन होंगे, हर क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा तो चालीस चालीस आपका मार्क्स, तो अस्सी क्वेश्चन आपका हो गया, एक सौ साठ नंबर, और सॉल्व करने के लिए आपको सिक्सटी मिनट यहाँ पे मिल रहा है। और आपको बता दूं कट ऑफ क्या जाएगा, एक सौ साठ में से भाई एक सौ अड़तीस कट ऑफ गया था। क्या कट ऑफ प्रीवियस ईयर देखेगा आप, एक सौ अड़तीस कट ऑफ गया था और एक सौ अड़तीस कट ऑफ भी गया था, मेरिट लिस्ट का नहीं, वो तो और गया था एक सौ चालीस के भी ऊपर। ये तो खाली फिजिकल टेस्ट देने के लिए कट ऑफ गया था। लेकिन इसका पेपर आसान होता है, नॉर्मलाइजेशन हो जाता है। देखिए बताता हूँ, डरना नहीं है। एक सौ आप अड़तीस कट ऑफ देख के भाग गए यहीं से। देखिए इसके अंदर ना सौ एक सौ दस नंबर लेकर के आना ईजी होता है, उसके आगे के दस पंद्रह नंबर टफ होते हैं। लेकिन आपके हो सकता है कि एक सौ बीस नंबर आए। नॉर्मलाइजेशन में मैं एक बच्चे को सामने से देखा हूं जिसको पच्चीस नंबर मिला था, एक सौ अट्ठारह या एक सौ बीस कुछ नंबर था, पच्चीस नंबर उसको और मिले नॉर्मलाइजेशन के और उसका कट ऑफ पार हो गया। ऐसे ही होता है, इसलिए कट ऑफ हाई भी है। तो एक सौ अगर बीस पच्चीस आप स्कोर कर रहे हो मॉक टेस्ट में, एक सौ दस पंद्रह भी कर रहे हो, तो आप डिमोरलाइज मत होना एग्जामिनेशन को लेकर के, ठीक है। तो ये आपके सामने है, आपने देख लिया एग्जामिनेशन पैटर्न यही है, एक ही सिंगल एग्जामिनेशन, जो उसको पास करेगा वो जाएगा फिजिकल टेस्ट के अंदर। हाँ, इसके अंदर देखिए आपकी भाषा यहाँ पे अवेलेबल है, इस सारे भाषाओं में गुजराती, मराठी, मणिपुरी, आप उस राज्य के अगर हो, आसामी, ये सब लैंग्वेज का आपको ऑप्शन मिलेगा पेपर देने के लिए। अगर आप उस राज्य के होगे तो ही मिलेगा आपको। डोमिसाइल मैंने आपको बताया था, जिससे भी राज्य से अप्लाई करोगे डोमिसाइल होना ज़रूरी है। फिजिकल टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। फिजिकल टेस्ट देख लीजिए, जो इसके अंदर पास करेगा रिटर्न उसका फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में बस आपका दौड़ होता है। मेल के लिए, जनरल के लिए पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में दौड़ना है और फीमेल को वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में दौड़ना होता है, ठीक है, सिंपल हो गया। लेकिन अगर आप लद्दाख के हो तो आपके लिए मेल को वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर सात मिनट में और आठ सौ मीटर पाँच मिनट में। एक डाउट आएगा सर पुराना लद्दाख नया लद्दाख, जो नया लद्दाख अभी है उसके अंदर और ऐड हो गए हैं चीज़ें, तो सारे के सारे वो लोग अप्लाई कर पाएंगे जो भी अभी वाले लद्दाख के बच्चे हैं, ठीक है। तो फिजिकल आपका जो टेस्ट पास कर जाएगा, मेरिट लिस्ट का वेट करेगा, उसकी नौकरी लग जाएगी। किताबों के बारे में मैं कह रहा था कि बेस्ट किताब आपको बताने वाला हूं, सिंगल किताब से आपकी नौकरी निकल सकती है, वो किताब यही है। हिंदी मीडियम के लिए आपकी ये किताब है, इंग्लिश मीडियम के लिए किताब है। लास्ट ईयर भी मैंने रिकमेंड किया था, बच्चे एग्जामिनेशन में पास भी हुए थे इस किताब से। मैं आपको पहले भी बताया हूं एसएससी के अंदर, इस एग्जामिनेशन में स्पेशली और एमटीएस के अंदर बात नॉलेज का है ही नहीं, प्रैक्टिस के बात है। नॉलेज इसके अंदर नॉर्मल लिमिटेड ही चाहिए। तो इस किताब में जितना भी दिया हुआ है उससे ज़्यादा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। प्रैक्टिस करने के लिए आपको दबा के प्रैक्टिस करना है, इतना प्रैक्टिस करना है कि 40 मॉक टेस्ट 50 मॉक टेस्ट लेवल का करना होता है। तो ये किताब जो आपके सामने दिख रही है ये बेस्ट किताब है फिलहाल इंडिया में। और मैं स्क्रीन से एक बार हट जाता हूँ आपको ताकि अच्छे से दिख पाए। इंडिया में मैं वन ऑफ द बेस्ट किताब में से कह रहा हूँ, देख लीजिए सारी चीज़ें इसके अंदर यहाँ पे कवर्ड है, हिंदी और इंग्लिश। इसके अलावा आपका प्रीवियस ईयर का पेपर भी इसके अंदर दिया गया है। तो इस सब कुछ आपको एक किताब में मिल जाता है, अलग से आपको इतना सारा किताब लेने की कोई जरूरत नहीं है। इस अगर SSC GD आपका फोकस है तो ये किताब आप ले लीजिए। इसके साथ आपको जो किताब लेना है ये ले लेना है। 30 साल का SSC GD का आपका प्रीवियस ईयर पेपर्स, ठीक है, आपको सॉरी तीस आपके क्वेश्चन पेपर, तीस साल का नहीं, तीस आपके क्वेश्चन पेपर, हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में किताब अवेलेबल है। मैं हट जाता हूँ, आप देख लो अच्छे से इसको, और इससे आपका प्रैक्टिस करोगे और आप उस बुक किताब से पढ़ाई करोगे, आपका काम चल जाएगा। इसके साथ आप मॉक टेस्ट लेकर के मॉक टेस्ट लगा लो। एसएससी का मेरा मॉक टेस्ट निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है, मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, Knower Nikhil dot in. Ninety nine rupees में एसएससी की सारी नौकरियों का मॉक टेस्ट आप चाहो तो दे सकते हो। अनलिमिटेड मॉक टेस्ट वहाँ पे अवेलेबल है आपके लिए, ठीक है। वो मॉक टेस्ट लिया, ये किताब आपने ली और वो गाइड लिया, मोर देन सफिशिएंट है, प्रैक्टिस करना इसके अंदर मेन है, ठीक है। लेकिन आप सोचते हो कि नहीं सर मैं SSC GD नहीं, एमटीएस भी जा पढ़ भरता हूँ, सीएचएसएल भी भरता हूँ, सीजीएल भी, सीपीओ सब भरता हूँ, एसएससी मेन फोकस है, तो भाई ये वाली लो ना प्रैक्टिस करने के लिए। हर बार मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, इंग्लिश में हिंदी में दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल है। इससे बेस्ट किताब होती ही नहीं है कोई भी एसएससी के अंदर प्रैक्टिस करने के लिए। मेरा मॉक टेस्ट भी चाहो मत लो, लेकिन ये आप किताब ले लोगे ना तो ये किताब तो इससे ऊपर कुछ भी नहीं है। सत्तर परसेंट सिक्सटी परसेंट पेपर जीएस का छोड़ दूं तो रिपीट होता है इसके अंदर से आपका, ठीक है। देख सकते हो आप, ये हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल है। तो पेपर इसके अंदर रिपीट होता है, बता चुका हूँ, one one of the best किताब में से ये एक है आपके दोनों ही, और आप परचेस कर सकते हो। लेकिन एसएससी की सबके लिए कर रहे होगे तो ही, वरना फिर ये ज़्यादा हो जाएगा सिर्फ जी SSC GD के लिए, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आपकी ये किताब जीडी के लिए काफ़ी है, और मेरा मॉक टेस्ट ले लो, मन है तो किसी का भी ले लो, आपका मन है तो, वरना ये किताब है तो आप परचेस कर ही लेना। लिंक डिस्क्रिप्शन में है सारी किताबों का। इसके अलावा आपको जो एसएससी के अलावा एसएससी के सारे एग्जामिनेशन में जो बच्चे तैयारी करते हैं, तो SSC GD वाला गाइड तो सिर्फ लेंगे नहीं, तो यहाँ पे अलग से किताब ले लो। आप रीजनिंग की ये किताब ले लो, शॉर्टकट इन रीजनिंग बहुत मोर देन सफिशियंट है। वर्बल नॉन वर्बल एस चांद वाला मत लेना, वो बहुत ज़्यादा है, बैंकिंग के हिसाब से बना हुआ है। ये आंख बंद करके परचेस कर लेना इस किताब को भाई, इससे अच्छी किताब है ही नहीं मार्केट में क्वांट की एसएससी के लिए। आ, और आपकी अगर एसेंशियल क्वांट में कहता हूँ ना वो है तो लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो बैंकिंग की भी इसका दोनों कवर है उसके अंदर। इंग्लिश के लिए दोनों किताब इंडिया में बेस्ट है, एक अरिहंत का है, एक दिशा का है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चाहो तो परचेस कर सकते हो। दोनों वन ऑफ द बेस्ट किताब में से जो सस्ती होगी उसको आप परचेस कर लेना।
और लूसेंट आपका स्टैटिक पोर्शन के लिए आपका हो गया। करंट अफेयर्स के लिए क्वार्टरली करंट अफेयर्स आप परचेस कर सकते हो, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सिलेबस के ऊपर आ जाते हैं। सिलेबस आप देखो तो आपके सामने नोटिफिकेशन में सिलेबस ये दिया हुआ है, यही आपका सिलेबस है, हर बार सेम ही रहता है। कट ऑफ आपको मैंने बताया था, हालत खराब हो गई थी भाई बच्चों का कट ऑफ देख करके। 138 मैंने बोला था ना, लो 139.32 कट ऑफ था। <laughs> तो कट ऑफ भाई बहुत हाई है, 139, 138 ये कट ऑफ जा रहा है आजकल। कट ऑफ का तो भाई हालत ख़राब है। और ये आपका फीमेल का भी कट ऑफ देख लो, कम नहीं है, 132 आपका कट ऑफ गया हुआ था। तो कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा आपका जा रहा है, ठीक है। तो कट ऑफ देख करके डरना नहीं है, भागना नहीं है, लेकिन अगर आप नए बच्चे हो तो थोड़ा डरने की ज़रूरत है और प्रैक्टिस करने की इसके अंदर ज़्यादा ज़रूरत है आपको, ठीक है। कट ऑफ आपके सामने है, दिखे गया। इसके अंदर क्या एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो? बिल्कुल आप सारे के सारे पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। Can apply from a different state, जिस स्टेट का डोमिसाइल हो गया आप वहीं के अप्लाई कर सकते हो। क्या फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल, एक तरीके से कहा जाए तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि फाइनल ईयर के बच्चे तो हैं तो 25 में पास होंगे, तो 25 वाले बच्चे नहीं अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और चैनल तो आप सब्सक्राइब कर ही चुके होगे अब तक, मुझे पता है, जो भी बच्चे सब्सक्राइब करेंगे वो तो पास हो ही जाएंगे। अच्छा ठीक है, मैं आपको बता चुका हूँ मॉक टेस्ट आप मेरा ले सकते हो, किताबें मैंने आपको बेस्ट बता दी, सारी डिटेल मैंने इस वीडियो में कवर कर लिया, कुछ भी नहीं बचा है। कुछ भी आपका बचा होगा आप कमेंट करना तो मैं उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। वैसे सारे लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो भी वीडियो यहाँ तक देख रहा है आप सभी लोगों को धन्यवाद है मेरी तरफ।